हमारे आज पास बहुत साड़े पेर पोधे पाया जाते हैं कुछ पेर में और सधीय गुन पाया जाते हैं तो कुछ से हमें फल की प्राप्ती होती है लेकिन आज हम बात करेंगे बेल व्रिग्ज के बारे में गर्मी का मौसम आते ही हमें बेल की याद सताने लगती है लिखिन हम बात करेंगे बेल के पेड़ के बारे में, बेल के पेड़ से हमें क्या लाभ है, आइए जानते हैं, बेल वरिक्ष के आसपा साप नहीं आते, अगर किसी की सौव यात्रा बेल वरिक्ष की छाया से होकर गुजरे तो उसका मुक्ष हो जाता है, वायू मंदल में व् बेल पत्र पाने वाला परंभागे साली और सीव को अरपन करने से अनंत गुना फल मिलता है। बेल व्रिक्ष को काटने से वंस का नास होता है। एवं बेल व्रिक्ष लगाने से वंस की ब्रिधी होती है। सुबह साम बेल व्रिक्ष के दर्सन मात से पापो का नास होता है। बेल व्रिक्ष को सिजने से पित्र त्रिप्त होते हैं। बेल व्रिक्ष और सफेद आर्क को जोड़े से लगाने पर अटूप लक्षमी की प्राप्ती होती है। बेल पत्र और तामर धातु के एक विशेश प्रयोग से रिसी मुनी स्वर्न धातु का उत्पादन करते थे। जीवन में सिर्फ एक बार और ओभी यदि भूल से भी सिवलिंग पर बेल पत्र चढ़ा दिया हो तो भी जीव सभी पापो से मुक्थ हो जाते हैं। बेल वरिक्ष का रोपन, पोशन और सन्वर्धन करने से महदेव से सक्षतकार करने का अवस्यलाभ मिलता है। किर्प्या बेल पत्र का पेड़ जरूर लगा है। बेल पत्र के लिए पेड़ को छती ना पहुँचा है। कि झाल बेल इस तरह की तमाम बातों के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूले एवं बेल नोटिसिकेशन का बटन अवस्दबाद धन्यवाद